Mahindra X U V three double O का सेकंड बेस मॉडल हमें देखने के लिए मिला है। इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हमें पता चल गई कि क्या क्या चीज़ें हैं जो हमें देखने के लिए मिल रही है। ये है गाड़ी का प्रोडक्शन रेडी वेरिएंट, जो कि फुल्ली कैमीफ्लॉज तो नहीं है, फ्रंट एंड रियर से हमें जो कैमीफ्लॉज के अंदर देखने के लिए मिल रहा है। अब इसके अंदर क्या कुछ हमें देखने के लिए मिल रहा है, चलिए बात करते हैं। सबसे पहले टेल लाइट डिज़ाइन देखें तो यहाँ पे पूरा टेल लाइट कनेक्टेड नहीं रहने वाला है, जो बेस मॉडल होंगे आपके उससे ऊपर वाले लाइनअप के अंदर हमें कनेक्टेड टेल लाइट देखने के लिए मिलेंगे। साथ ही साथ इसमें टर्न इंडिकेटर वगैरह हम सारे चीज़ें जो देखने के लिए मिलेंगे, जो कि आपकी टेल लाइट जो सी शेप के अंदर है उसी के अंदर सारी चीज़ें जो चेंजेस हमें देखने के लिए मिलने वाले हैं। तो रियर डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा लुक्स के मामले में अच्छा बनाया गया है और देखने में भी लुक्स काफ़ी रिफ्रेशिंग जो डिज़ाइन है इसका हमें देखने के लिए मिल रहा है। तो नो डाउट जो इसका टेल लाइट या पीछे के आप बोल सकते हो, इसका बूट स्पेस काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है जो बनाया गया है और देखने में लुक्स जहाँ पे आपकी लाइट्स ब्लिंक कर रही है यही आपके टर्न इंडिकेटर हमें देखने के लिए मिलने वाला है। तो यही इसके अंदर रियर से चेंजेस है। अब यहाँ पे हमें गाड़ी का interior भी देखने के लिए मिल गया है। इसके अंदर बेस मॉडल के अंदर आपको इंफोटेनमेंट नहीं मिलेगा, लेकिन ये सेकंड बेस मॉडल है तो इसके अंदर आपको जो इंफोटेनमेंट देखने के लिए मिल रहा है, साथ ही साथ स्टीयरिंग व्हील देख सकते हो, डिजिटल इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर वो भी मिलेगा और आपका I R V M वो देखने के लिए मिल रहा है जो कि आपका मैनुअल एडजस्टेबल रहने वाला है। interior भी देख सकते हो आप, ये डुअल टोन के अंदर ब्लैक एंड वाइट के अंदर जो क्रीम कलर के आप बोल सकते हो उसके अंदर जो थीम देखने के लिए मिल रहा है। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है कि आपको गाड़ी के अंदर जो सेकंड बेस मॉडल के अंदर भी आपको जो interior के अंदर चेंजेस वो देखने के लिए मिल रहे हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हो इस गाड़ी के सस्पेंशन, सस्पेंशन काफ़ी अच्छा है, ये बम्प है जो गाड़ी के अंदर देखने के लिए मिला, ऐसे नहीं सीधे सीधे निकल गया है। तो सस्पेंशन भी इस गाड़ी के अंदर ध्यान दिया गया है, सस्पेंशन भी अच्छा खासा है जो आपको देखने के लिए मिल रहा है। और साइड लुक से आपको देखने के लिए मिल रहे होंगे जो बॉडी कलर ही आपके डोर हैंडल्स है वो हमें देखने के लिए मिल रहे हैं। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है जो गाड़ी के अंदर मतलब सस्पेंशन हो गया, इन सब चीज़ों पे अच्छे से ध्यान दिया गया है ताकि जो गाड़ी का लुक्स के साथ साथ इसकी जो परफॉर्मेंस है उसके अंदर भी कोई दिक्कत ना रहे। अब साइड लुक्स देख सकते हो इस तरह की पूरी होने वाली है। साइड लुक्स काफ़ी अच्छी और ठीक ठाक है जो साइड लुक्स हमें देखने के लिए मिल रही है गाड़ी। तो इसके लिए एक लाइक तो बनता है। आपको अभी तक लुक्स समझ में आ गया, कमेंट करके बताओ सबसे अच्छी चीज़ आपको क्या लगी है इस गाड़ी की। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट चीज़ के ऊपर, जो कि आपको नीचे की तरफ ये कैमीफ्लॉज हो रखी है पन्नी के अंदर जो है इसकी क्लैडिंग्स। तो हो सकता है देखने में तो लग रहा है कि काफ़ी ज़्यादा बड़ी क्लैडिंग्स आपके यूज़ करी गई हैं, हो सकता है ये बॉडी कलर के अंदर ना हो, I think black ही जो देखने के लिए मिल रही है। तो ये कवर कर रखी है कुछ नए स्टाइल की जो क्लैडिंग्स है, I think ये देखने के लिए मिलेगी हमें, तभी इसको जो कवर है वो कर रखा है। और बॉनट बॉनट पे फेंडर से भी आप देख सकते हो सारी ही जो क्लैडिंग्स है वो कवर कर रखी है, मतलब यूज़ अच्छा खासा देखने के लिए मिल रहा है। पीछे की तरफ आपको अलॉय व्हील नहीं है सेकंड बेस में, आपको ये व्हील कवर देखने के लिए मिल रहा है, कुछ इस तरह का जो अलॉय व्हील टाइप का ही जो डिज़ाइन है वो देखने के लिए मिल रहा है। पीछे की तरफ फ्यूल लिड आपको देखने के लिए मिल रही है, बॉडी कलर डोर हैंडल, साथ ही साथ जो लाइंस आपको देखने के लिए मिल रही है सेम टू सेम आपको जो साइड लुक्स हैं X U V three double O जो अभी करंट के अंदर है वो सेम लुक्स हमें देखने के लिए मिलते हैं। तो देख लो साइड लुक्स भी काफ़ी अच्छे हैं, जो अलॉय व्हील्स भी आपको ठीक ठाक है वो देखने के लिए मिल रहे हैं। अलॉय व्हील्स नहीं है, हालांकि व्हील कवर है, लेकिन टॉप मॉडल के अंदर जो मिल रहे हैं अलॉय व्हील वो X U V four double O line up के है, जो कि मैंने पिछले वीडियो के अंदर देखने के लिए बता दिया आपको। अब चलते हैं भाई रियर लुक्स तो आपने देख लिए गाड़ी के काफ़ी ज़्यादा खतरनाक और बेहतरीन लुक्स के साथ में जो होने वाले हैं। इस तरह ब्लिंक करते हुए जो दिख रहे हैं ये आपके टर्न इंडिकेटर्स हमें देखने के लिए मिलते हैं। ये सीक्वेंसल के अंदर हो तो काफ़ी ज़्यादा ठीक ठाक रहेगा, देखने में अच्छा भी लगेगा। अब यहाँ पे देखो एक और चीज़ आपको देखने को मिल रही होगी जो कि आपके ग्लॉसी या आपको ग्लॉसी फिनिश के साथ में आपके जो ओ आर वी एम्स है वो देखने के लिए मिल रहे हैं। तो ये काफ़ी ठीक है, आपको रगेड लुक नहीं देखने को मिल रही है, आपको एकदम फ्रेश रिफ्रेश या आप बोल सकते हो फ्रेशिंग डिज़ाइन जो लग रहा है ग्लॉसी के अंदर देखने के लिए मिल रहा है। टर्न इंडिकेटर भी आपके इसी के अंदर देखने के लिए मिल रहे हैं। टॉप एंड मॉडल जो भी होंगे उनके अंदर ऑटोमेटिक फोल्डेबल वाले आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, चाबी से ही जो बंद खुल जाएंगे वो सारी चीज़ें देखने के लिए मिल जाएंगे। तो कैसी लगे भाई, देखो बम्प के अंदर भी देखो सस्पेंशन काफ़ी अच्छे ठीक ठाक है जो देखने के लिए लग रहे हैं। तो लुक्स के मामले में भाई समझ में आ रहा है अब ये किस तरह की जो गाड़ी होगी। अब फाइनली भाई इसका जो लॉन्च डेट है वो बहुत ही जल्दी नज़दीक आ गया, इसी मंथ में या नेक्स्ट मंथ के आ, एक या दो वीक के अंदर ही जो गाड़ी है लॉन्च हो जाएगी, कंफर्मली लॉन्च हो जाएगी गाड़ी। प्राइसिंग की बात करें तो जो अभी मॉडल चल रहा है उससे लगभग पचास साठ हज़ार रुपये एक्स्ट्रा जा सकते हैं वो, क्योंकि इसके अंदर जो फीचर्स चेंज करे गए हैं उसके हिसाब से। दूसरी अगर इंजन परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पे दो टर्बो पेट्रोल इंजन देखने के लिए मिलेंगे, एक आपको 1.5 लीटर का डीजल इंजन देखने के लिए मिलेगा। पेट्रोल इंजन की बात करें तो इसके अंदर पेट्रोल इंजन आपको देखने के लिए मिलेगा 1.2 लीटर के, लेकिन दो टर्बो पेट्रोल इंजन देखने के लिए मिलेंगे अलग अलग पावर के हिसाब से। तो देख लो भाई कैबिन काफ़ी ज़्यादा बढ़िया सुंदर बनाया गया है। आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, इस चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करें और इस तरह की और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब जरूर से करके रख ले अपने इस यूट्यूब चैनल को। बाकी गाइस मिलते हैं हम आपसे एक और नई interest. Okay tata bye bye, जय हिंद दोस्तों।